सबसे पहले practical में क्या करना होता है? कि हम यहां पर एक water bath तियार करेंगे और water bath तियार करने के लिए हमने यह setup है आपको दिख रहा होगा, यहां पर इसे show कर लेंगे तो हमारे पास water bath के लिए वैसे तो हमारे पास दूसरी technique करनी होती है पर हमारे पास setup नहीं है, तो हमने इस तरीके से water बात कराना है, तो हमने यहाँ पर यह setup किया, यहाँ पर पानी भरावा है, इसमें हम एक में तो हम क्या कर देंगे, हमने 0.5 molarity का बनाया था, और दूसरे में हम क्या रख देंगे, 25 ml जो हमने methyl acetate लिया था यह, अब यहाँ इसे हम नीचे गरम करने के लिए रख देंगे, और जब हम इसे गरम करने के लिए रखेंगे, तो हमें इसका temperature, इस water का temperature और इस HCL का temperature, इन तीनों के temperatures को हमें maintain करके रख जब यह तीनों का temperature equal हो जाएगा, तो उसके बाद हम, जब तीनों का temperature maintain हो जाएगा, उसके बाद का हम काम start करेंगे, तो अभी